हेलो फ्रेंड, तो आपके सामने लेकर आ गए हैं एक बेहतरीन क्वेश्चंस और आपके सामने कुछ पिक्चर्स भी दिख रहे हैं। और मैं बहुत दिनों से प्रयास कर रहा था कि आप सभी के साथ कुछ डिस्कशन किया जाए, कुछ आप लोगों से बातें किया जाए और बहुत समय से समय भी नहीं मिल पा रहा था, लेकिन अब मैं आप सभी को समय देने के लिए आ गया हूँ। क्योंकि काफ़ी समय से बहुत सारे लोगों को कमेंट भी आ रहे थे, बहुत सारे क्वेश्चंस भी थे। अब मैं आप सभी के सामने आ गया हूँ। जो भी ये वीडियो को देख रहे हैं वो आप अपने कमेंट को ज़रूर करिए, जो भी आपके डाउट हो वो ज़रूर आप शेयर करिए कि ताकि आप सभी के जो मन में डाउट है surveying सब्जेक्ट से रिलेटेड या सिविल इंजीनियरिंग के कोई भी सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको जो भी डाउट है। अब देखिए क्या होता है ना कि बहुत सारे लोग बहुत क्वेश्चन भेज देते हैं। अब क्या होता है ना, सबके क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करके समझाना, कई बार व्हाट्सएप के माध्यम से समझा देते हैं, कई बार व्हाट्सएप के माध्यम से नहीं समझ पाते तो उनको वीडियो लेक्चर्स बना के समझाते हैं। तो उसमें आपने भी पेशेंस बना के रखना है। अब आप चाहेंगे कि मैं जैसे ही क्वेश्चन भेजा तुरंत मुझे जवाब मिल जाए तो वो थोड़ा पॉसिबल नहीं हो पाता है, लेकिन फिर भी मैं ट्राई करूँगा कि आपके जो क्वेश्चन है, आपके जो डाउट है, वो जैसा मुझे मतलब स्टेप बाय स्टेप जैसे ही मुझे मतलब अकॉर्डिंग लगेगा मैं वो आपको तक पहुँचाने का प्रयास करूँगा। ठीक है, मैक्सिमम ट्राई करूँगा कि व्हाट्सएप पे आपका सॉल्यूशन हो जाए, उससे भी नहीं होता है तो वीडियो के माध्यम से आपको जरूर समझाने का प्रयास करूँगा। तो आप सभी से एक हम्बल रिक्वेस्ट है, क्योंकि आप सबने सहयोग दिया तो यहाँ तक हम आगे बढ़ के आए हैं और आपके सहयोग के लिए ही तो ये चैनल स्टार्ट किया है कि ताकि आप सभी का जो रिक्वायरमेंट हो वो फुलफिल हो पाए और प्लस सभी तक, क्योंकि आ, बहुत बेहतरीन यूट्यूब चैनल है ये और आप सभी का ही मतलब आ, बोला जाए एक तरह से तो हर किसी के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ही यूट्यूब आया भी है। ठीक है, अभी यूट्यूब को अगर मैं अपने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूँढने के लिए करूँगा तो मिलेगा, अगर मैं अपने टाइम को वेस्ट करने के लिए देखे तो वहाँ पे बहुत सारे वेस्ट करने के लिए भी है, शॉर्ट्स आ गए हैं, रील्स आ गए हैं। मैं ट्राई करूँगा कि शॉर्ट्स वीडियोज भी आप तक पहुँचाने का कोशिश करूँगा, छोटे-छोटे शॉर्ट्स वीडियो आप तक पहुंचाता रहूँगा और वीडियोज डालते रहूँगा कि ताकि आप तक आ, जो सिविल से रिलेटेड डाउट हैं वो आप तक क्लियर हो पाए। और जैसे कि मैंने एक मतलब पोस्ट किया है कि ये जो आ, सामने आपके सामने ये दिख रहा है।
इसका मैंने मतलब आ, ये जो प्रिज्मेटिक कंपास दिख रहा है इसका नाम मैंने पूछा था, ठीक है, और ये कौन से टाइप का सर्वे है ये मैंने पूछा था। तो आशा करता हूँ आप सभी ने जवाब भी दिया होगा, ये प्रिज्मेटिक कंपास सर्वे है, ठीक है। इसमें देखिए एक क्वेश्चन पूछा है, what is surveying and its type. जो surveying से रिलेटेड सबसे ज्यादा अगर मोस्ट क्वेश्चंस किसी ने सर्च किया है गूगल पे तो वो ये है कि surveying क्या है और उसके types क्या हैं, ठीक है। ये क्वेश्चंस काफी लोगों ने पूछा है, तो मैं आपको कई बार डेफिनेशन भी इसमें एक्सप्लेन करके बताया हूँ कि surveying क्या है और उसके डेफिनेशन क्या है, वो सारे चीजें मैंने एक्सप्लेन करके बताए भी हैं, ठीक है। तो surveying क्या है उसके बारे में थोड़ा सा मैं बता दूँ। तो surveying जो है एक आर्ट है डिटरमाइन करने का किसी भी पॉइंट, कोई भी मतलब गिवन पॉइंट है वो उसका position on the surface of the earth या below the surface of the earth या beneath the surface of the earth, उसका पोजीशन डिटरमाइन करने के आर्ट को ही surveying बोलते हैं। अब surveying के types भी पूछ लिया, कई सारे types के होते हैं, अलग अलग फील्ड के मेजरमेंट के लिए अलग अलग types का surveying होता है, ठीक है। ये भी मैंने आ, अपने अगर surveying के मेरे वीडियोस देखेंगे तो उसमें मैंने एक्सप्लेन करके बताया है। अब ऐसे टाइप के क्वेश्चंस अगर आपके सामने आ जाते हैं तो surveying के मेरे बहुत सारे मोस्ट ऑफ वीडियो हैं, ठीक है। कई बार मुझे ये लगता है कि यार बहुत सारे वीडियोस तो मैंने बनाए हैं, क्या फिर से उसको बनाने की जरूरत है? और कई बार ऐसा भी लगता है कि हो सकता है कि जो पुराने वीडियोज हैं वो सर्चिंग करने पे न आए, तो हो सकता है नए वीडियोज बनाएँ तो उनको सर्च करने पे वो मिले और उनके जो डाउट्स हैं वो क्लियर भी हो पाए, चाहे surveying से रिलेटेड है, चाहे कंक्रीट से रिलेटेड है। अब देखिए मतलब आप सिविल की अगर स्टडी कर रहे हैं तो उसमें स्ट्रक्चर एनालिसिस से रिलेटेड क्वेश्चन मतलब आपके अच्छे सब्जेक्ट होते हैं, surveying से रिलेटेड अच्छे सब्जेक्ट होते हैं, ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड है, बिल्डिंग मटेरियल से रिलेटेड है, कंक्रीट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड सब्जेक्ट है। ये सब सब्जेक्ट मतलब आपको बहुत हेल्पफुल करते हैं। ये सब चीज़ों का नॉलेज है तो आप बहुत आगे भी बढ़ सकते हैं। तो ये प्रयास करके मतलब आ, मैं ट्राई कर रहा हूँ कि आप सभी तक वो बेसिक फंडा तक पहुँचाया जाए। और भी चीज़ें मैं अभी ट्राई कर रहा हूँ कि मैं कंस्ट्रक्शन साइट पर भी मैं जाकर और वहाँ के भी कुछ इम्पोर्टेंट जो हमारे काम लायक हैं उसका भी आपको आप तक वो वीडियोज पहुँचाने का प्रयास करूँ। तो मेरा प्रयास रहेगा कि आप सभी की जो डाउट है, प्रॉब्लम्स है, उसको सॉल्व करने का, ठीक है। और आपकी तरफ से जो क्वेश्चंस आते हैं उसको भी मैं सॉल्व करने का ट्राई करूँगा। आपने पेशेंस अपनी तरफ बनाए रखना है। मैं आप सबका जितने भी मतलब जो भी कमेंट करने वाले हैं उनके मैं जवाब भी देने वाला हूँ, ठीक है। जैसा सुटेबल लगेगा उस तरह से मैं आपको जवाब भी दूँगा कि किस तरीके का कैसे क्वेश्चंस है, आप कमेंट भी करते रहें, ठीक है। और प्लस वीडियो जितने भी मेरे हैं, आप कोई इसमें बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मतलब सारे वीडियोज़ को देखे हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने इस वीडियोज़ को देख के और अपने एग्ज़ाम को क्लियर किया है, बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने मतलब अभी जॉब भी कर रहे होंगे, तो अपने एक्सपीरियंस को भी यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। और कुछ ऐसे ही वीडियोज़ भी मैंने आ, मतलब ऐसे ही डाल दिए थे कि ताकि बहुत सारे लोग थे कुछ हेल्प मिल पाए। तो देखिए, जो आपको पसंद वीडियोज़ नहीं आते हैं उसको इग्नोर करें, जो आपके लायक है, जो आपको पसंद आ रहे हैं उस पर आप लाइक करें, शेयर करें, ठीक है। और बहुत बोलने के लिए तो बहुत सारी बातें हैं, कुछ आप जब लाइव सेशन होता, कुछ आपकी बातें होती, कुछ हमारी बातें होती, तो ऐसे लंबे बहुत सारी बातें हो सकती हैं। तो ये तो प्रयास है कि मतलब आप सभी के साथ जुड़ा जाए, आपके साथ लिंक बना रहे। और मैं एक्सपेक्टेशन ये रखता हूँ कि आपके जो डाउट्स हैं वो प्लीज़ आप भी यहाँ पर शेयर करें, ठीक है। मैं भी प्रयास करूँगा कि आपके हर वो क्वेश्चंस का जवाब दूँ, ठीक है। और प्रयास रहेगा कि अच्छे से अच्छे कंटेंट आपको बनाएँ और अच्छे से अच्छे आप तक पहुँचाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। मैं ये इसलिए ये आपके सामने ये वीडियोज लेके आ रहा हूँ कि अभी ना मतलब पहले वीडियोज तो मैंने बनाए हैं, ठीक है। अभी मैं ये सोच रहा हूँ ना कि कुछ surveying के जो न्यूमेरिकल्स टाइप के वीडियोज हैं ना, वैसे तो मैंने बनाए हैं, बहुत सारे बनाए हैं, लेकिन फिर भी और भी सारे भर के मैं वीडियोज बना दूं कि किसी को भी कुछ भी तरह का क्वेश्चंस का डाउट हो ना, वो क्लियर हो पाए। कोई ऐसे क्वेश्चन उसके मन में ना रहे कि ये क्वेश्चन तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है, वो अपने यूट्यूब चैनल पे सर्च करे, यूट्यूब पे जाके सर्च करे तो ये इसको वीडियो मिल जाए। दुनिया के हर प्रकार के वीडियोज आपको यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगे। कब? जब आप सभी का प्रयास रहेगा, आप चैनल को देखते रहेंगे और आप सभी का जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल होता रहेगा। जैसे मैंने पहले ही बोला, बातें तो करते रहेंगे, बहुत सारे बातें हैं। मैं प्रयास करूंगा कि आपकी जो कंफ्यूजन है, आपके जो डाउट्स हैं, मिलजुल के हम सभी उसको सॉल्व करेंगे। कुछ आप का हेल्प रहेगा, कुछ हमारा हेल्प रहेगा, ठीक है। मिलजुल के हम सभी प्रयास करेंगे कि ताकि किसी के पास किसी भी प्रकार का कोई डाउट ना रहे, ठीक है। और आप अपने एक्सपीरियंस, जो पास आउट हो चुके हैं, जो अभी फ़िलहाल जॉब कर रहे हैं, वो भी अपने एक्सपीरियंस को शेयर कर सकते हैं कि आ, किस तरीके से आपका अभी जॉब का लोकेशन क्या है, जॉब में क्या कर रहे हैं, वहाँ पे किस प्रकार की डिफ़िकल्टीज आती है, या किस प्रकार से आपने अपने स्टडी को किया कि वहाँ पे बहुत अच्छे से हेल्पफुल आपको मिल रहा है।
इन सभी का भी हम आप सबके साथ ज़िक्र करते रहेंगे और आप भी हमारे साथ मिलके ज़िक्र करते रहिएगा। तो यहाँ पर हम इस वीडियो को विराम देते हैं और आप सभी से आशा करते हैं कि आप ज़रूर इस channel को सहयोग देंगे और आगे ऊपर लाने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।